Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। वैसे तो यूएसए और चाइना के बीच में हर वक्त कुछ ना कुछ चलता ही रहता है, लेकिन हम कह सकते हैं कि बीते 10 दिनों से यूएस और चाइना के बीच में TikTok को लेकर रिलेशंस थोड़े से और भी खराब हुए हैं, जहां पे गवर्नमेंट ऑफ यूएस ने TikTok के सामने दो ऑप्शंस रखे हैं। पहला ऑप्शन, या तो TikTok अपने आप को किसी भी यूएस कंपनी को बेच दे, या दूसरा ऑप्शन, अगर TikTok अपने आप को नहीं बेचता है किसी भी यूएस कंपनी को तो उसे यूएस में बैन कर दिया जाएगा। वहीं पे जो मार्केट एक्सपर्ट्स हैं उनका ये मानना है कि TikTok अपने आप को यूएस में बैन करवाना पसंद करेगा एज कंपेयर टू अपने आप को किसी भी यूएस कंपनी को बेचना। हमारे सामने ये बहुत ही क्लासिकल एग्जाम्पल है जिसको देख के हम समझ सकते हैं कि किस तरीके से एक ग्लोबल सुपर पावर देश अपने पावर का मिसयूज करता है और पूरे दुनिया भर में अपने कंपनीज का मोनोपोली को एस्टैब्लिश करने का कोशिश करता है। इस वीडियो में हम इन्हीं सब पॉइंट्स के ऊपर फोकस करने वाले हैं, मगर इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि geopolitical न्यूज को हम बहुत ही न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से रह के देखें। कभी भी हम किसी भी आर्टिकल को पढ़ने के पहले प्री माइंडेड होके ना पढ़ें। TikTok के ऊपर ये एलिगेशन लगा है कि वो अपने यूजर्स के डेटा को गवर्नमेंट ऑफ चाइना के साथ शेयर करते हैं। जहां पे यूएस और चाइना के बीच में रिलेशंस खराब हैं तो इसलिए दोनों देशों के ऊपर ये एलिगेशंस लगते हुए आए हैं कि वो एक दूसरे के ऊपर जासूसी करवाते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर बात किया जाए अल्फाबेट, गूगल या फेसबुक, मेटा, तो इनके ऊपर भी ऐसे मल्टीपल एलिगेशंस लगे हैं और वो एलिगेशंस प्रूफ भी हुए हैं, जहां पे ये मालूम पड़ा है कि फेसबुक या मेटा अपने यूजर्स के डेटा का मिसयूज करते हैं। तो कहने का मतलब है कि अगर चाइना या TikTok किसी भी तरीके से अपने यूजर्स का डेटा को मिसयूज करते हैं तो सेम एलिगेशन लगा है मेटा या फेसबुक के ऊपर भी। तो यहाँ पे हमारे सामने कौन सही है कौन गलत है ये तो ऑप्शन ही नहीं है, बस हमारे पास ऑप्शन है कि किस तरीके से देश अपने मोनोपोली को एस्टैब्लिश करना चाहते हैं और उस पूरे प्रोसेस में अपने गलत काम को भी सही बताते हैं। आपको ऐसे मल्टीपल आर्टिकल्स मिल जाएंगे और बहुत ही सॉलिड रीजंस के साथ जहां पे ये बताया जा रहा है कि क्यों चाइनीज कंपनी TikTok को किसी भी यूएस फर्म को नहीं बेचना चाहेगा। हालांकि TikTok अभी भी यूएस मार्केट में मोर और लेस एक साल तक रहने वाला है। सो TikTok का जो मदर कंपनी है उसका नाम है ByteDance, और ByteDance एक प्राइवेट एंटिटी है जिसका मतलब ये होता है कि वो अपने फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स को पब्लिक डोमेन में नहीं रखते हैं। ByteDance का ये क्लेम है कि TikTok एक लॉस मेकिंग एप्लीकेशन है, उसके बावजूद भी वो किसी भी तरीके से अपने आप को, यानी कि TikTok अपने आप को किसी भी यूएस कंपनी को नहीं बेचना चाहेगा। वहीं अगर आप बात करें तो साल 2016 में TikTok को खरीदने का अटेम्प्ट किया गया था मेटा के द्वारा। तो पॉसिबली क्या है कि अगर TikTok अपने आप को बेचेगा तो उसे पूरे अपने जो प्रॉपर्टीज है, जो उसके पूरे मैकेनिज्म है, उस पूरे मैकेनिज्म को बेचना पड़ेगा। तो कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वर्क करता है अपने मैकेनिज्म पे, जिसको कि फेमसली कहा जाता है algorithm. सो अगर TikTok अपने आप को बेचता है यूएस कंपनी को तो उसे अपने algorithm या अपने जो भी मैकेनिज्म है उसको पूरा एक्सपोज करना पड़ेगा यूएस गवर्नमेंट को या यूएस फर्म को। इसका मतलब ये भी होता है कि TikTok किस तरीके से ऑपरेट करता है वो सारे algorithm यूएस फर्म को मालूम पड़ जाएगा। तो पॉसिबिलिटीज काफी हाई है कि उसका बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा ByteDance को। तो ये बताया जा रहा है कि सबसे बड़ा वजह है कि क्यों ByteDance TikTok को नहीं बेचेगा। उसके बाद अगर हम ये मान के चले कि TikTok का यूएसए में कितने यूजर्स हैं तो अलग-अलग आर्टिकल्स में आपको अलग-अलग नंबर्स मिलेंगे, लेकिन अगर हम सबसे बेयर मिनिमम मान के चले तो ऑलमोस्ट 50% जो अमेरिकन हैं वो TikTok का इस्तेमाल करते हैं और इसमें भी काफी अलग-अलग वेरिएशंस है। कहने का मतलब है कि जो यंगर एज के लोग हैं वो ज्यादा लोग TikTok पे हैं और जिनका एज थोड़े से वर्किंग क्लास में आता है वो थोड़े कम यूज करते हैं। बट मोर और लेस अगर हम ये मान के चलें कि ऑलमोस्ट 50% यूएस के लोग TikTok पे हैं तो हम गलत नहीं होंगे, क्योंकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आज के डेट में किसी भी देश के जो लोग हैं उनके विचार को, उनके माइंडसेट को, उनका लाइक डिसलाइक को समझने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है। आप किसी भी एक वीडियो या खास करके आप पॉलिटिकल वीडियोस पे जाके अगर आप कमेंट करते हैं तो उस कमेंट से आपको एक एनालिसिस आप ड्रॉ कर सकते हैं कि कितने परसेंट लोग या एटलीस्ट लोगों का क्या विचार है उस पॉलिटिशियन के लिए या उस पॉलिटिकल पार्टीज के लिए। तो ये भी कहीं ना कहीं हम इंडियंस के लिए एक बहुत बड़ा सीख है, प्लस थ्रेट भी है कि कितने आसानी से हम किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाके अपने विचार को व्यक्त कर देते हैं, ये बगैर जाने हुए कि उस डेटा का किस तरीके से मिसयूज होगा। क्योंकि ByteDance ये बढ़ चढ़कर क्लेम करता है कि TikTok एक प्रॉफिटेबल एप्लीकेशन नहीं है यूएस में और उसके जो मेन रेवेन्यू आते हैं वो चाइना से आते हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर देखा जाए साल 2022 का रेवेन्यू और साल 2023 का रेवेन्यू तो हमें मालूम पड़ेगा कि कुछ 40 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का प्रॉफिट जनरेट किया गया है ByteDance के द्वारा, जो कि अपने आप में एक ठीक ठाक सा अमाउंट हो जाता है। उससे भी कहीं बड़ी बात हो जाता है कि किस तरीके से TikTok यूएस के लोगों को या या यूएस के लोगों का माइंडसेट को समझता है, उनके लाइक्स और उनके डिसलाइक्स को समझता है। तो ऑलमोस्ट अगर किसी भी देश के 50% लोग अगर किसी भी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर रहते हैं और खास करके अगर वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आपके एनिमी स्टेट का होता है तो मोर और लेस ये थ्रेट तो जनरेट करता है। वहीं पे एक रिसर्च फर्म जिसका नाम है ई मार्केटर्स, इनके द्वारा एक रिसर्च कंडक्ट किया गया या एक सर्वे कंडक्ट किया गया जहां पे ये मालूम पड़ा कि ऑन एन एवरेज एक यूएस में TikTok यूजर्स 54 मिनट्स का टाइम स्पेंड करते हैं TikTok के ऊपर, जो कि किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि इंस्टाग्राम, स्नैपचैट और यूट्यूब से कहीं ज्यादा है। तो कहीं ना कहीं ये चीज प्रूफ करता है कि जो TikTok का मार्केट है या उसको लेके जो लोगों का अट्रैक्शन है वो कहीं ज्यादा है एज कंपेयर टू इंस्टाग्राम। और सोशल मीडिया का मतलब ये होता है एंगेजमेंट। आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे जितना एंगेज्ड रहते हैं उस प्लेटफॉर्म का उतना ही बेनिफिट होता है। और उसके बाद कहीं ना कहीं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक बहुत ही बड़ा पैसे कमाने का जरिया बन चुका है। सो इन अ वे अगर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि किसी भी तरीके से अगर TikTok बैन होता है यूएस में तो इसका जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी जो अभी दिख रहा है वो है यूट्यूब शॉर्ट्स और इंस्टाग्राम के जो रील्स होते हैं वो। हालांकि इसके अलावा और भी मे बी प्लेयर्स आ सकते हैं मार्केट में, लेकिन फिलहाल तो कुछ ऐसा ही दिख रहा कि यही दो कंपनी सबसे बड़े बेनिफिशियरी होने वाले हैं। उसके बाद एक चीज और जो नोटिसेबल है वो ये है कि algorithm किस तरीके से काम करता है किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का। कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म उस चीज को पब्लिक डोमेन में या अपने राइवल कंपनीज के साथ शेयर नहीं करना चाहते हैं। अगर हम इस वीडियो को सिंपली कंक्लूड करना चाहें तो अगर TikTok किसी भी तरीके से अपने यूजर्स का डेटा का मिसयूज करता है तो ऑलमोस्ट सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स अपने यूजर्स का डेटा का मिसयूज करते हैं। अब डिपेंड करता है कि आप किसके तरफ से रह के देख रहे हैं चीजों को। ना तो हमारे लिए यूएस बहुत अच्छा है, ना तो हमारे लिए चाइना बहुत अच्छा है। इन सब न्यूज को देख के पढ़ के हम समझ सकते हैं कि किस तरीके से एक नैरेटिव, एक एजेंडा बनाया जाता है और इसमें सभी देश अपने अपने हिसाब से एक्सपर्ट हैं और सही हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.